कलयुग का अंत कैसा होगा?
बहुत भयानक होगा, सोच से परे होगा, समझ से परे होगा। भागवत में लिखा है कलयुग की आयु चार लाख बत्तीस हजार साल है और बीते हुए अभी उसको केवल पाँच हजार, पाँच हजार साल हुए हैं। तो मतलब ये शुरुआत हुई, और जब शुरुआत में ये हाल है, आगाज़ ये है, तो अंजाम क्या होगा। और अंजाम भागवत में लिखा है कि त्रेता में एक रावण था, द्वापर में एक कंस था, पर कलयुग में गिनती नहीं होगी। राक्षस वृत्ति, हैवानियत, और वो हम देख रहे हैं आज के इस समय में ये है, तो आप सोचो अंत में कैसा होगा। भागवत में लिखा है कि कलयुग के अंत में आदमी की जो एज है वो घटते घटते बीस साल पहुंच जाएगी। बीस साल में जन्म भी लेना है, सोचो, करियर भी चूज करना है, आ, शादी भी होनी है, बच्चे भी होने, दादा पोती भी बनना है, और उसके बाद बीस साल बाद, और वो देख रहे हैं हम, पहले आज से कुछ समय पहले सौ साल एज होती थी, फिर अब अस्सी हुई, साठ हो गई, और वो धीरे धीरे घटते घटते व्यक्ति का कद, हाइट घटेगा।
अस्सी हुई, अब पैस हम्म।
भागवत में लिखा है गाय बैलों की जो हाइट है वो बकरी के जैसे, बिल्ली के जैसे हो जाएगी, व्यक्ति की हाइट कम हो जाएगी। और पाप तो मतलब कोई सोच नहीं सकता, इतने अत्याचार और इतने पाप होंगे। और तब फिर अंत में कल्कि अवतार होगा, जो कलयुग का प्रधान अवतार है।
कल्कि अवतार का कोई वर्णन मिलता है कि वो ऐसे दिखेंगे या इस ऐसे आएंगे?
हाँ, राजसी वेश पे आएंगे। भागवत में लिखा है कि संबलपुर एक गांव है इलाहाबाद के पास, वहां पर कल्कि भगवान का अवतार होगा और घोड़े पर सवार होकर के, जैसे एक राजा होता है, हाथ में तलवार लिए हुए। भगवान के कई प्रकार के अवतार होते हैं, जैसे कृष्ण अवतार माधुर्य अवतार है, कल्कि अवतार ऐश्वर्य अवतार है, उसमें ऐश्वर्यता होगी। मतलब आप कल्कि भगवान से है तो भगवान, लेकिन आप उनसे प्रेम नहीं कर पाओगे। एक रहता ना कनेक्शन, जैसे राम जी से आप कनेक्ट फील करते हो, आप वैसा फील वराह अवतार से नहीं कर पाओगे जैसा आप कृष्ण या राम अवतार से कर पाते हो। तो वैसा ही कल्कि अवतार एक राजसी वेश में भगवान का अवतार हो।